Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts By Rajesh Choudhary. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं hybridization प्रोसेस के बारे में। इससे पिछली वीडियो में जो बेसिक प्रोसेस है, बेसिक आपके कॉन्सेप्ट्स हैं, थ्योरीज हैं, क्यों होता है, क्यों वैलेंस बॉन्ड थ्योरी फेल हो गया, क्यों ये आपका बना है, आपका ये प्रोसेस क्यों इस ज़रूरी है, कैसे स्ट्रक्चर स्टेबिलिटी होती है, क्या क्या इसके बेसिक पॉइंट्स हैं, हम सब कुछ कवर कर चुके हैं। तो आज की वीडियो में हम फोकस करेंगे जितने भी टाइप्स हैं sp, sp2, sp3, sp3d, sp3d2, sp3d3 के बेसिक्स के बारे में। उसके अलावा कैसे उनको हम जानेंगे, अगर हमारे पास सिंपल स्ट्रक्चर हो या कोई फार्मूला हो, जैसे कि NH3 है, H2O है, PCl5 है, तो इनको बिना सोचे सोचे ही कैसे हम Trick के थ्रू हम जान जाएं कि ये कौन सा इसमें hybridization होगा, sp होगा या sp3 होगा। उसके अलावा जो बेसिक्स हमारे sp, sp2 और sp3, जिसमें हमारे एल्केन्स आते हैं, खासकर आपका CH2 या आपके सॉरी बात करें CH4 की, एथेन की, सॉरी मेथेन की या एथेन की या एथाइन की या आपके इथीन की, है ना। तो एल्केन, एल्कीन और एल्काइंस के बारे में बात करेंगे, उनके बेसिक्स के बारे में बात करेंगे। So if you want to watch my previous videos regarding the organic chemistry, you can check the description box below for the link. So let's discuss about the topic. So hybridization. So basically इसको समझने से पहले कुछ एग्जाम्पल हम लोग सॉल्व करते हैं, क्यों ये जरूरी है, क्या होता है। तो बेसिकली एक तरीके से ये प्रोसेस है जिस प्रोसेस के थ्रू आपके जो नॉर्मल ऑर्बिटल्स हैं, s orbital, p orbital, d orbital, ये एक हाइब्रिड ऑर्बिटल क्रिएट करते हैं। ये जो हाइब्रिड ऑर्बिटल है वो बहुत ही स्ट्रक्चरली जियोमेट्रिकली स्टेबल होता है और उसके बाद केमिकल बॉन्ड्स बनते हैं, जिसमें जो बनने वाले सारे केमिकल बॉन्ड्स होंगे ना उस मॉलिक्यूल्स के, उस सेंट्रल एटम के, वो इक्वल होंगे, जो कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी उसको प्रूफ नहीं कर पाई या उसमें नहीं हुआ था। एग्जाम्पल हैं CH4 जो कि मेथेन है, क्लासिकल एग्जाम्पल है हमारे sp3 का। तो हम देखते हैं कि CH4 जो है, हम चाहें तो CH4 आपको लिखने के लिए बोलेंगे अगर आपको, तो आप क्या लिखेंगे, ये C आपका H, इधर एक H, इधर एक H और इधर एक H, ठीक। बट क्या ये ऐसा होता है? एग्जैक्ट ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ये बेसिकली हम देखेंगे मॉडल को तो ये इस तरीके से होता है, जो कि टेट्राहाइड्रल फॉर्म में होता है, टेट्राहाइड्रल फॉर्म पे, ना कि इस तरीके से होता है। ये क्यों होता है हम समझेंगे उसको वन बाय वन। तो पहले समझते हैं कि जो CH4 है उसमें सेंट्रल टर्म कौन सा है। उसमें सेंट्रल टर्म हमारा है C, ठीक है। तो जो hybridization प्रोसेस होता है ना, वो आपके सेंट्रल एटम के ही ऑर्बिटल्स में होते हैं, वो आपके इस C में होते हैं। तो जो भी hybridization है वो इस C का होगा, ठीक है। ये आपका सपोज sp3 है, तो ये सी का होगा, इस एच का नहीं होगा। इस एच के जो क्या होंगे, ये एस जो है ये वो आपके एस ऑर्बिटल होंगे। ठीक, अब बात करें इसके एटॉमिक नंबर की तो सी सिक्स होता है, एच वन होता है, पता ही है अपने को। तो सिक्स सिक्स में जो वैलेंसी होती है वो कितनी होती है, कार्बन की चार होती है। क्यों होती है? क्योंकि one s two, two s two, two p two, already हम बात कर चुके हैं पिछले वीडियो पे। तो टू एस टू और टू पी टू, तो ये जो सेल है नंबर टू सेल्स है वो एक तरीके से अन आपके कंप्लीट है। तो सपोज ये आपका वन एस टू है, ये हमारा सी के लिए हो गया, तो इसको हम इस तरीके से डिनोट कर सकते हैं। सपोज ये हमारा सी का जो है ये आपका कंप्लीट है, और जो ये हमारा है वन एस और ये हमारा है टू एस, जिसमें दो इलेक्ट्रॉन्स हैं फर्स्ट में। फिर आपके हैं ये टू पी है, टू पी में हमारा क्या होता है पी एक्स, पी वाई और पी जेड। ठीक है, तो इसमें आपके वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, लेकिन जब वो बॉन्ड बनाने से पहले वो एक्साइट होते हैं, जब एक्साइट होंगे तो ये जो इलेक्ट्रॉन है जो कि यहाँ पे पेयर्ड में है वो हमारे स्विच करते हैं, मूव करते हैं, सॉरी एक्चुअली यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं होते ना, यहाँ पे तो मूव करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आपका मूव करेगा, जो मूव करेगा तो ये जो है ये सारे सारे क्या होंगे, अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन या अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। अब यहाँ पे केमिकल बॉन्ड नहीं बनता, यहाँ पे ये S है, ये टू एस है, ये two p, two p, two p, but जो प्रोसेस होता है हमारे hybridization का, तो केमिकल बॉन्ड बनने से पहले प्रोसेस होता है आपका hybridization का, hybridization प्रोसेस, जो एक तरीके से क्रिएट करता है हाइब्रिड ऑर्बिटल का। और ये किन में होगा, सेम एनर्जी लेवल के या सिमिलर एनर्जी लेवल के सेल्स में ही होते हैं। ऐसा नहीं है जैसे कि टू एस है टू पी है तो ये टू पी और to S same energy level के हैं, ऐसा नहीं कि टू एस और थ्री पी का हो रहा हो, है ना, तो ये सेम होते हैं। उससे क्या बनेगा, एक हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगा। अभी जो हाइब्रिड ऑर्बिटल है, अब ये तो टू एस है और ये टू पी है, बट जो हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं वो अब एस और पी नहीं होंगे, ये वो एक साथ होंगे। तो ये सारे के सारे क्या होंगे, एस पी थ्री होंगे। कैसे होंगे, यहाँ पे एक एस है और तीन पी बना हुआ है, तीन पी ऑर्बिटल से बना हुआ है और एक एस से बना हुआ है, इसलिए हो गया एस पी थ्री। ये सारे सारे एस पी थ्री हैं। ठीक है, ये सारे के सारे क्या होंगे, all are the S p three orbital. तो ये सारे के सारे क्या होंगे, एस पी थ्री ऑर्बिटल्स होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे आपके अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं और आपका जो H है, H क्या है, वन एस वन है, तो ये आपके अनपेयर्ड हैं, तो इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है ना, तो ये सारे सारे क्या होंगे, ये वन एस, ये भी वन एस, ये भी वन एस और ये भी वन एस, और इनमें आपके हाइब्रिड ऑर्बिटल क्रिएट नहीं होता है। एक तरीके से ये अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल ही है एक तरीके से, जो कि सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन कैरी करता है एक में। अब ये हर एक के लिए एक, तो इनके बीच में आपका बॉन्ड बनेगा, इनके बीच में आपका क्या बनेगा, बॉन्ड बनेगा। और ये सारे सारे क्या होंगे, केमिकल बॉन्ड बोल सकते हैं, सिग्मा बॉन्ड बोल सकते हैं। तो ये आपका इस तरीके से जो आपका कार्बन है वो हमारा बॉन्ड क्रिएट होता है।
और इसका जो स्ट्रक्चर है वो क्या होता है, टेट्राहेड्रल होता है। क्यों होता है? एक स्टेबल ज्योमेट्री प्रोसेस करने के लिए। तो अब बेसिकली अब होता क्या है, जो हमारा ये एस जो शेप बात करें तो एस का शेप स्फेरिकल होता है, डंबल शेप होता है। अब डंबल शेप का मतलब जो आपका इलेक्ट्रॉन है ये ऐसा मूव करके ना, एक क्रॉस ओवर नहीं होता है, याद रखिए क्रॉस ओवर नहीं होता है एक्चुअली, ये उसका पथ है। मतलब इस सेंट्रल मान लेते हैं, अगर हम इसको एक सेंट्रल एटम ले लें और इस सेंट्रल एटम के से मूव कराएंगे, मान लो ये सेंट्रल एटम है, तो जो मूवमेंट है ना, तो अब अगर ऐसे फिर यहाँ से क्रॉस होके ऐसे नहीं होता है क्रॉस, तो ये क्या होता है, मान लो यहाँ से क्योंकि मूव करता है ना, एक ऑर्बिटल मूव करता है ऑर्बिटल पे, पी ऑर्बिटल पे, तो मूवमेंट है वो इस तरीके से मूवमेंट होगा जो हमको दिखाई देगा डंबल शेप की तरह। जैसे एक आपका कोई रिंग है, उस रिंग को हम थोड़ा सा स्ट्रेच कर लें और थोड़ा सा घुमा ट्विस्ट कर दें अपोजिट डायरेक्शन पे, तो एक डंबल शेप क्रिएट होगा इस तरीके से, तो उस तरीके से मूवमेंट होता है। ये डी ऑर्बिटल है। अब ये अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल हैं, जब वो बनेंगे ना हाइब्रिड ऑर्बिटल, तो उनका शेप इस तरीके से होता है। ये होता है हमारा लार्ज लोब और ये होता है हमारा स्मॉल लोब, ठीक है, ये क्लियर है। और इसे हम कई बार स्मॉल लोब को लिखते नहीं, यही लिखते हैं बेसिकली। तो ये इस तरीके से हमारा जो कार्बन है वो इस तरीके से बनता है हाइब्रिड ऑर्बिटल। और जो एच है, फिर जो अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल एस, क्योंकि ये वन एस है तो क्या होगा, ये इस तरीके से होगा, इस तरीके से हमारा बनता है हमारा सी एच के लिए। तो अब होता क्या है, so hybridization is the process of combining of the same or nearly same energetic atomic orbital to create a new hybrid orbital that having the exact same energy level that can pair electron from uh, chemical bond. तो केमिकल बॉन्ड बनने से पहले जो आपके अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल हैं, जो नियरली सेम एनर्जी के होते हैं, वो एक हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल या हाइब्रिड ऑर्बिटल में चेंज होते हैं। और ये जो हाइब्रिड ऑर्बिटल की जो एनर्जी लेवल है एग्जैक्ट सेम होती है, इसलिए उसमें बनने वाले केमिकल बॉन्ड जो हैं इक्वल होते हैं। तो ये सारे जितने भी सी एच बॉन्ड हैं वो केमिकली, या बात करें जो बॉन्डिंग एनर्जी की हो, बॉन्ड लेंथ की हो, बॉन्ड एंगल की हो, सब में एग्जैक्ट सेम होता है। लेकिन जब बात करें हम लोग वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के हिसाब से, क्योंकि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में तो आपके hybridization था नहीं, तो उसमें आपके एक वन एक टू, ये क्या होता, टू एस और वन एस का, टू पी और वन एस का, टू पी, अब इसमें भी पी एक्स, पी वाई और पी जेड होते हैं, तो पी वाई और वन एस का इस तरह होता। तो सारे सारे अलग अलग ऑर्बिटल से बने होते हैं, तो उनके जो नेचर है वो एक, एक, एक जैसे कैसे हो सकते हैं, तो उसको प्रूव नहीं कर पाया, इसलिए आप हमारा थ्योरी आया hybridization का। तो चलिए आप समझ में आ गया हो क्या हम बेसिक प्रोसेस बात कर रहे हैं। अब आते हैं हम लोग वन बाय वन बात करते हैं पहले sp हाइब्रिडल का। तो sp हाइब्रिडल में बेसिकली एक s ऑर्बिटल इन्वॉल्व होता है और एक p ऑर्बिटल इन्वॉल्व होता है, और वो जब हाइब्रिडाइज्ड होते हैं तो बनता है हमारा sp orbital, ठीक है, sp orbital जो कि हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल होता है और ये इस तरीके से शेप होता है, इसका लीनियर शेप होता है। अगर हम इसको सेंट्रली इसको इस तरह से करेंगे तो जो बॉन्ड एंगल है वो एग्जैक्ट होगा 180 डिग्री पे होता है, जो कि लीनियर इससे क्या है, this is the geometry, structural stability, geometry भी बोल सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं हम लोग, मान लो इसका एग्जांपल देखेंगे ही एल्काइंस में, तो ये एल्काइंस है, ठीक है, इसको बोल सकते हैं इथाइन बोल सकते हैं। तो अगर हम इसको चांदे लेके, जब को जो चांदा मतलब जो हम लोग मैथमेटिकल में पढ़ते नहीं है जो बॉन्ड एंगल निकालने के लिए, अगर हम उसको निकालेंगे ना एग्जैक्ट, तो ये एग्जैक्ट 180 डिग्री पे ही होता है। क्यों होता है? स्टेबल प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। अब जैसे कि हम बात करें इसमें, अगर ये स्फेरिकल शेप है तो हम एक चार बॉन्ड बनाएंगे, एक ऊपर एक नीचे एक दाएं एक बाएं, तो डिग्री कितना होगा, 90 डिग्री होगा। बट 90 डिग्री से बेहतर one ninety, one, one zero nine degree है। आपके sp हम बात कर रहे थे कार्बन एटम की, तो इसमें कितना होता है बॉन्ड एंगल, इसमें होता है अप्रोक्सीमेटली one zero, one zero nine point five degree का, ठीक है। तो ऐसे अरेंज होता है कि सारे बॉन्ड एंगल, सारे बॉन्ड एंगल कार्बन के वो 109 डिग्री पे होता है, चाहे आप नाप के भी देख लेंगे तो 109 पे होता है। क्यों? स्टेबिलिटी के लिए। और ये क्यों होती है स्टेबिलिटी? क्योंकि अगर दो सिमिलर एटम पास में होंगे ना तो क्या करेंगे, रिपल्सन कॉज करेंगे। सिमिलर एटम, सिमिलर टाइप के जो अगर मैटर्स हैं तो आपस में अगर पास होंगे तो वो एक तरीके से क्या होंगे, रिपल्सन होंगे, और रिपल्सन होंगे तो उनकी स्टेबिलिटी नहीं होगी। तो जब भी कोई स्ट्रक्चर बनता है, कोई फॉर्मेशन होता है, कोई केमिकल बॉन्ड बनता है, क्यों बनता है? अपने आप को स्टेबल करने के लिए। इसलिए उन पे जो अरेंजमेंट है, थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट है, उनके जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है या स्टीरियो स्ट्रक्चर है बात करें तो वो एक स्टेबल स्ट्रक्चर होता है। इसलिए वो ऐसे जगह पे अपना hybridization प्रोसेस करता है कि जो बॉन्ड एंगल है वो सब जगह पे इक्वल हो और आपके जितना पॉसिबल हो दूर उतना दूर हो सके। तो आपके अगर इथाइन की बात करें, sp की बात करें, तो उसमें ऐसे होते हैं कि दो ही आपके ऑर्बिटल यूज होंगे, एक एस ऑर्बिटल एक पी ऑर्बिटल। तो sp orbital दो बनेंगे sp orbital के, तो उनके जो ऑर्बिटल्स हैं वो एग्जैक्ट लीनियर होंगे, अपोजिट डायरेक्शन पे होंगे और बॉन्ड एंगल होगा 180 डिग्री का, ठीक है। चलिए आपको समझ में आ गया होगा क्या हम बात कर रहे हैं। तो स्टेबल ज्योमेट्री प्रोवाइड करने के लिए भी आपका जो hybridization है ये होता है। एग्जाम्पल लेते हैं पहले एग्जाम्पल इसमें एल्काइंस हैं, बी एफ टू है, बी एल सी टू है। हम बात करते हैं बी ई एफ टू की, not B F two, B E F two. तो बी ई में आपका बेरिलियम और फ्लोरीन यूज होगा। अब इसमें जो बेल, बेल, बेरिलियम है, बेरिलियम है सॉरी, ये जो बेरिलियम है वो हमारा सेंट्रल एटम है, तो बेरिलियम आपके हाइब्रिडाइज्ड होगा एक तरीके से, ठीक है, याद रखिए। अब इसकी बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर 4 होता है, जहाँ पे one S two, two S two, two P zero है ना, और इसमें आपका एफ नाइन होता है जहाँ पे one S two, two S two और टू पी फाइव होगा। तो अब ये एस पी है, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसमें अनशेयर्ड, इसमें जो है ये इन्वॉल्व होगा हमारा, तो हम इसको अगर करेंगे तो ये हमारा सपोज ये हमारा बी ई है, तो इसमें क्या होगा, वन एस टू और ये, ये टू है तो ये हो गया टू एस में दो, आ, दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ये होगी दो इलेक्ट्रॉन, फिर आपका टू पी जीरो, यहाँ पे कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो जब वो एक्साइट होगा तो एक्साइट होने के बाद बनेगा हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगा, तो मूवमेंट होगा इलेक्ट्रॉन का, तो इसमें होगा ना मूवमेंट, तो क्या होगा, केवल एक ही में मूव होगा ना, बाकी में मूव नहीं होगा। तो इस टू एस का और ये टू पी का एक मान लो एक्स मान लेते हैं, ये हो गया टू पी वाई और टू पी जेड, तो ये दोनों ही इन्वॉल्वमेंट होंगे, इसलिए बनेगा आपका एस पी ऑर्बिटल। ठीक है, अब ये एस पी ऑर्बिटल फ्लोरीन से बाइंड होगा, तो फ्लोरीन का देख लीजिए वन एस वन और टू एस टू और टू पी फाइव, तो ये टू एस टू में दो हो गया, ये टू एस टू है, ये आपका टू पी है, तो इसमें दो हो गया, इसमें दो हो गया, इसमें एक हो गया। सेम इसमें भी, क्योंकि दो आपके एफ टू में दो मॉलिक्यूल्स हैं, एफ के दो एटम हैं, तो इस तरीके से आपके होंगे। तो इसमें क्या कौन सा खाली है, ये खाली है, ये आपके पी ऑर्बिटल और ये आपका पी ऑर्बिटल। ठीक है, तो अब जो आपके केमिकल बॉन्ड है वो इस sp और इस पी ऑर्बिटल के बीच में होगा। तो ये हो गया हमारा sp ऑर्बिटल, ये भी sp है और ये भी sp है, ये हमारा सेंटर एटम क्या है, Be है, और जो हमारा p ऑर्बिटल है जिसका फ्लोरीन का p ऑर्बिटल इस तरीके से हमारा बाइंड होगा, ये हमारा फ्लोरीन का p ऑर्बिटल है, ये कौन सा है, p ऑर्बिटल, ये कौन सा है, p ऑर्बिटल, कौन सा p, टू पी। ठीक, तो इस तरीके से बनता है। अब आते हैं एग्जाम्पल नंबर टू, एल्काइंस का, जो क्लासिकल एग्जाम्पल है किसका, इथाइन का, C H triple bond C H. अब ध्यान दीजिएगा जो hybridization प्रोसेस है ना, वो केवल लोन पेयर वाले और आपके सिग्मा बॉन्ड पे ही होता है, पाई बॉन्ड पे नहीं होता है। तो इसमें आपके कितने हैं, इसमें आपके दो पाई बॉन्ड हैं और एक सिग्मा है और दो एच हैं, है ना। तो इसमें आपके केवल इन पे ही होगा पॉसिबिलिटीज। तो इसमें भी एक तरीके से हमारा एस और पी ऑर्बिटल ही इन्वॉल्व होंगे, इन्वॉल्व तो ये पूरे होंगे, है ना। सपोज हमारा सी सिक्स है और जैसे कि हमारा एच है, तो ये एच का क्या है, वन एस है, जो कि अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल होगा इसमें, क्योंकि किसका होता है, केवल आपके सेंट्रल एटम का होता है, जो कि होगा सी होगा। तो अब देखिए, क्योंकि इसमें दो पाई है और दो पाई जो है अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल आपस में मिक्स होंगे, ना कि हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल। तो ये आपका सपोज ये हो गया हमारा वन एस किसका, एच का, ये हो गया हमारा एच का वन एस, और ये हो गया हमारा एस पी, दो हो गया एस पी हो गया ना, किसके, कार्बन के, ये भी कार्बन का, कार्बन कितने हैं, वन और टू। तो अब ये और ये, ये और ये, ठीक है, इनके बीच में बनेगा क्या, बॉन्ड बनेगा, this is the sigma bond.
ठीक है, किनके बीच में, इस कार्बन के, सॉरी गलती हो गया मेरे से, इस कार्बन कार्बन के बीच में बनेगा एक सिग्मा बॉन्ड, है ना। ये सिग्मा बॉन्ड जो है एक कार्बन और कार्बन के बीच में बन रहा है, इसको ऐसे कर सकते हैं ना, सी ट्रिपल बॉन्ड सी। तो एक सिग्मा बॉन्ड बन रहा है इस कार्बन कार्बन के बीच में इस तरीके से, और बनेगा एक बनेगा इसमें, ठीक है, इसमें वन एस और सी के बीच में। ये आपका वन एस किसका है, ये एच का है और ये सी का है, ये हो गया, ठीक है, ये दो हो गया। और ये जो बचेंगे ना, ये बनेंगे हमारे जो पाई ऑर्बिटल हैं उसके थ्रू बनेंगे। ये हो गया हमारा टू पी। तो इस तरीके से आपके होते हैं आपके एसपी के आपके एल्काइंस में। इसको देखते हैं डिटेल में। तो ये हो गया हमारे पास कार्बन के, एक कार्बन एटम लिख लेते हैं हम लोग इस तरीके से, चलो लिखते हैं। ये हो गया हमारे पास कार्बन एटम, एक कार्बन एटम हो गया सी, ये इसके ऑर्बिटल है। ये कौन सा ऑर्बिटल है, ये sp है और ये भी sp है। अब एक बन गया फिर कार्बन एटम जो कि बना हुआ है सिग्मा बॉन्ड, क्योंकि जो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है ना वो सिग्मा बॉन्ड क्रिएट करता है। तो ये भी हमारा कार्बन एटम है और ये भी हमारा क्या है sp, और ये भी हमारा sp, दो हो गए, ठीक है। ये तो एक बना है बॉन्ड इसके बीच में, sp और sp के बीच में। अभी दो sp खाली हैं, एक sp ये हो गया और एक sp हमारा ये हो गया, दोनों खाली हैं। ये बॉन्ड बनता है हमारे हाइड्रोजन एटम से। अब ये हाइड्रोजन क्या है, ये आपका वन एस है, वन एस अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है जो कि स्फेरिकल शेप का होता है। तो ये हो गया हमारा H का, सेम हो गया हमारा H का, तो ये हो गया हमारे पास सी एच, ठीक है। अब जो बच्चे ये दोनों टू पी ऑर्बिटल है कार्बन के, वो आपके बनाएंगे पाई बॉन्ड बनाएंगे। तो ये हो गया पी ऑर्बिटल एक, ये हो गया पी ऑर्बिटल सेकंड। तो इस तरीके से इसके बीच में बनेगा पी ऑर्बिटल और इसके बीच में बनेगा, तो ये हो गया हमारे पाई बॉन्ड एक, पाई बॉन्ड दो, तो ये हो गया हमारे दो पाई बॉन्ड। तो इस तरीके से बनता है स्ट्रक्चर। और इनका भी जो आपके हैं, इसको मैं बॉन्ड एंगल कितना होता है, जाहिर सी बात है बॉन्ड एंगल तो आपका क्या होगा, 180 ही होगा, नो डाउट इस पे। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट देखते हैं sp2 का। तो sp2 में हम एग्जांपल लेंगे एल्किन्स का, में एग्जांपल लेंगे हम लोग किसका, CH2 double bond CH2, मतलब इसमें आपके एक पाई है और एक सिग्मा है। तो पाई वाला जो है बनता है पी ऑर्बिटल से, वो आपके हाइब्रिड ऑर्बिटल से नहीं बनता है। तो इसमें आपके इन्वॉल्व क्या होंगे, इसमें आपके एक एस और दो पी होंगे, एक एस और दो पी होंगे, इसलिए बनता है आपका sp2, sp2, sp2। इसका जो शेप क्या होता है, ट्राइगोनल प्लेनर पे। इस तरीके से देखिए, ये हमारा हो गया, आ, आपने देख लिया ये इथाइन का था। अभी हो गया हमारे पास, ये हम हमारे पास क्या है, इथीन है। ये क्या है आपका, इथीन है।
ठीक है। तो ये बिल्कुल अगर हम इसको भूल जाएंगे तो एक ये हो गया, एक इधर एक इधर, बिल्कुल 120 डिग्री पे ट्राइगोनल प्लेनर शेप में होता है। तो ये होता है बस 120 डिग्री का, ठीक है। चलिए अब ये इसमें भी सेम ये इन्वॉल्व होंगे, तो यहाँ पे एक अनशेयर्ड, यहाँ अनशेयर्ड, अनशेयर्ड और अनशेयर्ड, यहाँ पे एक अनशेयर्ड, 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 यहाँ पे एक अनशेयर्ड, एक अनशेयर्ड, यहाँ पे एक अनशेयर्ड और अनशेयर्ड, इस तरीके से होगा। अब देखिए कैसे बनता है। अब इस पे बनेगा एक सी और सी के बीच में होगा, तो सपोज ये सी और सी के बीच में हो गया एक सिग्मा बॉन्ड ये वाला, और जो पाई बॉन्ड है सी सी के बीच में वो ये हो गया, ये हो गया हमारे पास पाई बॉन्ड। इस तरीके से कर लेता हूँ मैं पाई बॉन्ड को, ये हो गया सिग्मा बॉन्ड को, और दो एच टू हैं तो एक ये हो गया हमारे पास, एक ये हो गया, ठीक है, इसके लिए, और इसके लिए कितना हो गया, फिर दो एच टू हैं इनके बीच में होगा, ठीक है। तो ऐसे बॉन्ड बनता है। तो इसको हम देखेंगे स्ट्रक्चर पे, तो ये हो गया हमारे पास कार्बन नंबर वन, कार्बन एटम है, तो हो गया हमारे पास क्या सी, ये जुड़ा हुआ है सेम कार्बन से, तो ये हो गया हमारे पास सी, तो ये हो गया हमारे पास एस पी और ये भी एस पी है। तो ये क्या है, ये एस पी और S P, sorry S P two है ना, तो ये हो गया हमारे पास एस पी टू। और ये जो हाइड्रोजन एटम है, ये चार हाइड्रोजन एटम बनेंगे हमारे वन एस ऑर्बिटल से, ये हो गया वन एस और ये भी क्या है S P, S P two है, सारे में होंगे चारों में, ठीक है। तो आप चार जोड़ दीजिए इस तरीके से, ठीक, और एक हो गया पाई बॉन्ड, जो पी ऑर्बिटल है उससे बनेगा हमारा पाई बॉन्ड, एक हो गया पाई बॉन्ड। अब जो जाहिर सी बात है, जो बॉन्ड एंगल कितना होगा 120 डिग्री का, जो बॉन्ड लेंथ है वो मैं लिखा हूँ इसमें, बॉन्ड लेंथ चेक कर लेता हूँ, बॉन्ड लेंथ कितना होगा इसका 1.3 जी एंगस्ट्रॉम का जो बॉन्ड लेंथ होगा, इसके बीच में जो बॉन्ड लेंथ होगा ना कार्बन कार्बन के बीच में, वो होता है 1.3 एंगस्ट्रॉम का, ठीक है। और ये सी एच के बीच में जो बॉन्ड लेंथ होता है ना, ये होता है अप्रोक्सीमेटली 1.08 एंगस्ट्रॉम का। और जो बॉन्ड एंगल तो ऑलरेडी बात कर चुके हैं, बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल कितना होता है 120 डिग्री का, या फिर कई बुक में लिखा हुआ होगा 121.3 डिग्री का। क्लियर है। चलिए ये हो गया हमारे पास sp2 हो गया। sp3 की मैं ऑलरेडी बात कर चुके हैं कई बार हम लोग। ये हमारे पास कार्बन एटम के हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है, ये सारे सारे क्या हैं, these are the sp3 orbital, क्योंकि इसमें आपके एक s का और तीन p का इन्वॉल्वमेंट होता है इस प्रोसेस में, तो ये बनता है हमारे पास sp3, ये सब होते हैं sp3, ठीक है। और जो स्ट्रक्चर क्या होगा, टेट्राहेड्रल फॉर्म पे होंगे, जिसका बॉन्ड, बॉन्ड एंगल होगा आपका 109.5 डिग्री पे, ठीक है। और ये आपका 1s है, ये सारे सारे क्या है 1s है, तो ये आपके सारे के सारे अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है आपके sp3 orbital के कार्बन के, ये कार्बन का है और ये हमारा ये हाइड्रोजन का है। तो इसमें आपके चार हाइड्रोजन लेंगे, हाइड्रोजन नंबर 1 टू, थ्री और फोर। तो ये सारे सारे क्या होंगे, ये भी अनपेयर्ड होंगे और ये सारे सारे क्या बनाएंगे, इसके बीच में होगा बॉन्ड बनेंगे, सारे सारे क्या बनेंगे, सिग्मा बॉन्ड बनेंगे एक तरीके से। तो ये क्या हो जाएगा इस तरीके से आपका, ये देखिए ये हमारा सी है, ये हमारा सी है जो कि क्या है, ये हमारा sp3 orbital है। तो सारे सारे क्या होंगे, ये sp3, ये भी sp3, ये sp3, ये sp3, ये कार्बन एटम, और जो चार जुड़ने वाले हाइड्रोजन एटम हैं वो इस तरीके से अरेंजमेंट होगा। तो ये हो गया हमारे पास वन एस, ये भी वन एस, ये भी वन एस, ये भी वन एस, किसके, हाइड्रोजन एटम के, ठीक है। और इस तरीके से आप चार जोड़ लीजिए, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन, और इधर एक जोड़ लीजिए चार, ठीक है, क्लियर है। सेम आते हैं हम लोग एल्केन्स का ही इथेन का एग्जाम्पल। तो ये हमारे पास इथेन का है, तो इसमें भी आपके कार्बन के ये हैं ऑर्बिटल, इलेक्ट्रॉन को क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये हमारे पास होता है सी सिंगल बॉन्ड सी और तीन एच, ऐसा होता है ना। तो एक कार्बन और कार्बन के बीच में होता है, तो ये हो गया कार्बन और कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड, ये वाला सिग्मा बॉन्ड, बाकी सब किसके बीच में होता है, आपके कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में। तो इनमें होगा, इनमें होगा, इनमें होगा, इनमें होगा, इनमें होगा, इनमें होगा। ये कार्बन है, ये कार्बन है, और ये हमारा सारे सारे क्या हैं, अनहाइब्रिडाइज्ड एच ऑर्बिटल हैं, जो कि वन एस ऑर्बिटल है, ठीक है, क्लियर है। तो इस तरीके से पहला कार्बन हो गया, ठीक है, ये फिर हो गया सेकेंड कार्बन, इस तरीके से बॉन्ड बन गया सेकेंड का। फिर आपके सब जगह पे हाइड्रोजन को ऐड कर लीजिए, ठीक है। तो ऐसा होता है आपका प्रोसेस, ठीक। ये क्या है, सब सब में एच है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा ना, नहीं होगा आ रहा होगा तो कमेंट्स में जरूर पूछिएगा। ये सारे सारे क्या हैं, ये एस है, ये पी, ये पी, ये पी और ये आपके sp3, सारे सारे। चलिए अब सेम इसके में बॉन्ड एंगल तो आपका 109.5 डिग्री ही होगा, आप चाहे नाप लेना नाप लीजिएगा। उसके अलावा जो इसमें बॉन्ड लेंथ की बात करें तो वो होता है आ, इनके बीच में होता है one point five four, one point five four angstrom का, और इनके बीच में होता है 1.09 एंगस्ट्रॉम का।
ठीक है, क्लियर। चलिए आते हैं आप sp3d। अब sp3d में ज़्यादा बात नहीं करूंगा मैं, सेम है, इसमें आपके एक S होंगे, तीन आपके P इन्वॉल्व होंगे और एक D होंगे, और बनाएंगे हमारे पास पूरा पूरा क्या होगा, ये ये होगा sp3d orbital. एग्जाम्पल है PCl5। स्ट्रक्चर कैसा होता है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। जो बॉन्ड एंगल है वो इनके बीच में होगा 90 डिग्री और इनके बीच में होगा 120 डिग्री का। ठीक है, sp3d2, तो इसमें एक S, तीन P और दो D का इन्वॉल्वमेंट होता है, इसलिए बन गया sp3d2। ठीक है, ये क्या होता है, ऑक्टाहेड्रल, इस तरीके से। इसमें सब में अप्रॉक्सीमेटली 90 डिग्री का होता है बॉन्ड एंगल। sp3d3, ठीक, इसमें एक S, तीन P और तीन D का इन्वॉल्वमेंट होता है, इसलिए इसमें बन जाता है हमारे पास पूरे पूरा sp3d3, जो होता है पेंटागोनल बाई पिरामिडल। तो इनका जानना काफ़ी है। अब मेन आते हैं मोटो पे कि हम कैसे उसको आइडेंटिफाई करें विद एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल्स करना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ सके। तो ये बेसिक्स हैं, आप दोबारा इसको रिवाइज कर सकते हैं। आपका ये आपका number of electron density region है तो इसमें दो होंगे तो आपका sp, तीन होंगे तो sp2, चार होंगे तो sp3, पाँच होंगे तो sp3d, छः होंगे तो sp3d2। उनके स्ट्रक्चर है, उनके बॉन्ड एंगल है, उनके शेप है। ठीक है, चलिए चलिए अब आते हैं हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे। How to identify the hybridization with the trick. कि ट्रिक क्या है जिसके लिए अभी तक आप वेट कर रहे थे। तो दो तरीके हैं, एक स्ट्रक्चर आपको मालूम होना चाहिए या फिर आपको मालूम होगा फार्मूला। बहुत ईजी है, हम बताएंगे, पहले हम समझते हैं स्ट्रक्चर बेस पे, फिर बताएंगे फार्मूला बेस पे। उससे पहले आपको कुछ चीज़ें आपको जानना चाहिए, जैसे कि जेड की वैल्यू। जेड की वैल्यू अगर टू आती है तब sp, sp होगा, जब जेड की वैल्यू थ्री आती है तो sp2, Z की वैल्यू फोर आएगी तो sp3, फाइव आएगी तो sp3d और आपके सिक्स आएगी तो sp3d2। एक आपको मालूम होना चाहिए वैलेंसी, कि आपके उस सेंट्रल एटम पे वैलेंसी कितनी होती है, कितना वैलेंस होता है उस पर। जैसे कार्बन पे चार होता है, सेम उस प्रकार आपके अगर बेरिलियम हो, मैग्नीशियम हो तो दो होगा, आपके बोरॉन और एल्यूमिनियम का तीन होता है, आपके जो कार्बन सिलिकॉन का चार होता है, नाइट्रोजन फास्फोरस का पाँच होता है, ऑक्सीजन सल्फर का छः होता है। ये कॉमनली आपको मालूम होगा या होना है। जो हाइड्रोजन और फ्लोरीन है वो मोनोवैलेंट होते हैं। ठीक है, बेसिकली फ्लोरीन के पास सात होता है बट एक ही होता है अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो कि इजीली किसी के साथ में जुड़ जाता है। ठीक है, अब आपको गिनना क्या है, आपको सिग्मा बॉन्ड और लोन पेयर गिनना है, क्योंकि सिग्मा बॉन्ड और लोन पेयर ही आपके सेंट्रल एटम में आ, आ, आपके hybridization पे रोल प्ले करते हैं। ठीक है, तो Z equal to number of sigma bond plus number of lone pair present on the central atom. अब देखिए SO3 आ गया। अब SO3 में सेंट्रल एटम क्या है हमारे पास, S is a central atom, तो S ये स्ट्रक्चर है, S पे आपका तीन ऑक्सीजन है, ठीक है, इस तरीके से ऑक्सीजन है। अब देखिए, अब एस क्या है, सिक्स वैलेंसी होती है तो सारे सारे वैलेंसी कंप्लीट है। अब इसके पास लोन पेयर हो ना हो अलग मीटर है। अब ऑक्सीजन पे भी सिक्स होती है, ऑक्सीजन के पास ऑलरेडी चार लोन पेयर अलग है, बट उनका मतलब नहीं है उससे। अब इस पे सिग्मा कितना है, इसमें आपके एक सिग्मा, दो सिग्मा और तीन सिग्मा, तो जेड की वैल्यू कितनी आ गई, जेड की वैल्यू आ गई थ्री। थ्री मतलब क्या होगा, एस पी टू। ठीक है, तो इस तरीके से आपका होगा। मैं क्रॉस चेक करते जाऊंगा। चलिए सही है हम लोग। चलिए फिर आते हैं एच टू ओ, तो इसमें ओ सेंट्रल एटम है, तो ये हमारा हो गया ओ, एक एच इधर कर दीजिए, एक एच इधर कर दीजिए, और आपके पास कितने बच गए, एक और दो हो गया, कितने हैं, छः हैं, तो आपके मान लेते हैं लोन पेयर होंगे दो, तो लोन पेयर मतलब दो इलेक्ट्रॉन का एक पेयर, तो कितने हो गए, वन टू थ्री और फोर, चार हो गए, दो सिग्मा बॉन्ड और आपके दो लोन पेयर, तो Z is equal to four मतलब S P three. N H three में देखिए एच, एच और एच कर दीजिए, कितने होते हैं, पांच होते हैं एन पे, तो पांच मतलब दो बाकी होगा, तो होगा हमारे लोन पेयर के रूप में, तो कितने हो गए, one two three four, Z कितना हो गया फोर, मतलब एस पी थ्री। ठीक है, चलिए सही है। आते हैं S, S O four minus two, तो ये एस होगा जिसमें चार हैं, तो मान लेते हैं आपका दो इस तरीके से ऑक्सीजन होगा और एक ऑक्सीजन पे माइनस और एक पे माइनस, ठीक, तो एक दो तीन चार, ये भी चार हैं, सिग्मा इसमें दो है ना, और एक ये एक ये चार हो गए, तो इसका भी चार आया, मतलब एस पी थ्री। ठीक है, चलिए आते हैं नेक्स्ट पे देख लेते हैं एग्जाम्पल, कुछ और एग्जाम्पल सॉल्व कर लेते हैं। पी सी एल फाइव, अब फास्फोरस के पास कितने होते हैं, पांच होते हैं, तो पांच जुड़ा हुआ है, है ना, तो इसको आप इस तरीके से कर लीजिए, वन टू थ्री फोर फाइव, मान लो इस तरह से कर लीजिए, ह्यूमन बन गया। तो ये हो गया C L C L C L C L C L, तो किल कितने हैं, पांच है, मतलब एस पी थ्री और D, N O three minus, तो एन एक हो गया इस तरीके से, एक हो गया इस तरीके से मान लो, एक हो गया इस तरीके से मान लो, है ना, तो आपके कितने हो गए इसमें, एक दो तीन चार पांच क्लियर हो गए, तो वन टू थ्री, तो कितने हैं थ्री, मतलब S P two, N O three पे क्या है एस पी टू, सही है। आते हैं एस एफ फोर, एस मतलब सल्फर है ना, सल्फर में छह होते हैं, अब चार तो जुड़ गए, एक दो तीन और चार मान लेते हैं, कहीं भी जोड़ लीजिए, हमको देखना है आपका hybridization, ना कि उसका एग्जैक्ट प्लेनर क्या है। चार कितने बचे, दो बचे इलेक्ट्रॉन, तो ये हो गए दो, तो ये वन टू थ्री फोर और फाइव, फाइव मतलब एस पी three D, ठीक है, क्लियर है। चलिए चलिए अब आते हैं हम लोग सुपर Trick के बारे में। सुपर Trick में आपको कुछ नहीं करना है, केवल आपको जेड का फॉर्मूला याद रखना है। Z is equal to half of number of valence electron of central atom plus negative charge minus positive charge plus number of monovalent atoms. तो ये आपको वैलेंसी याद रखनी है सारे की, जैसे कि आपके बेरिलियम मैग्नीशियम की दो होती है, कार्बन की चार होती है, सिलिकॉन की चार होती है, नाइट्रोजन की पांच होती है, ये सबको याद रखना है। अब आपको बस एक काउंट करना है। सपोज आगे एन एच थ्री, अब एन मतलब नाइट्रोजन एटम, नाइट्रोजन के पास कितनी होती है आपके वन हाफ कर दीजिए तो पांच होती है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो पांच और आपका कितने मोनोवैलेंट हैं, तीन है, तो पांच और तीन हो गए आठ, तो वन तो हो गया एट बाई टू मतलब फोर। फोर की वैल्यू किसकी है, जेड की है, जेड की वैल्यू फोर हुई तो मतलब एस पी थ्री, ठीक है, क्लियर। सेम एच टू ओ, अब इसमें आप कर दीजिए हाफ। अब देखिए ऑक्सीजन में कितनी होती है, छह वैलेंसी होती है, छह प्लस दो ये भी कितना हो गया eight by two is equal to four, ये हो गया S P three. P C L five में देखिए वन बाई हाफ कर दीजिए, पी मतलब फास्फोरस में कितनी होती है पांच और ओ कितनी है क्लोराइड पांच है, तो कितना हो गया ये दस हो गया, दस बाई टू मतलब पांच मतलब S P three D. Carbonate ion की है तो इसमें अब क्या होगा, कार्बन के पास कितनी होती है चार वैलेंसी होती है, चार प्लस कितने माइनस आयन है, अब ऑक्सीजन तो मोनोवैलेंट है नहीं ना, तो इसमें कितने होते हैं माइनस टू है, तो टू कर लीजिए प्लस टू, देखिए ना number of valence electron plus negative charge कितने हैं दो हैं, तो प्लस टू हो गया, तो कितना हो गया ये छः बाई दो मतलब हो गया तीन, तीन मतलब एस पी टू। और आपके एन ओ थ्री माइनस आयन की, तो इसमें भी आप कर दीजिए हाफ, एन मतलब पाँच प्लस कितना है नेगेटिव चार्ज एक है, तो हो गया छः बाई टू मतलब थ्री मतलब एस पी टू। हम क्रॉस चेक कर लेते हैं, एन एच थ्री का एस पी थ्री है, एच टू का एस पी थ्री है, पी सी एल फाइव का हमारा एस पी थ्री डी है, ठीक है, कार्बोनेट आयन का है हमारा एस पी टू और एन ओ थ्री का है एस पी टू, बिल्कुल सही है। तो ये हो गया सुपर Trick के हिसाब से। अब मान लेते हैं इस तरीके से होगा, तो यहाँ पे आप सिग्मा बॉन्ड ही गिन लीजिए, तो इसके पास कितने हैं तीन हो गए हाइड्रोजन के, एक हो गया चार, तो कितने हो गए एस पी थ्री। इसमें देखिए इधर हो गए एक, इधर हो गया दो और एक तीन, तो ये क्या हो गए एस पी टू, एक पाई बॉन्ड है, है ना, एक पाई है और एक सिग्मा है। इस पे देखिए तो एक सिग्मा, एक आपका हाइड्रोजन दो हो गया, ठीक है, और एक हो गया बॉन्ड तीन हो गया और एक पाई चार हो गया, तो ये एक सिग्मा दो और तीन, सेम ये भी एस पी टू। यहाँ पे देखिए दो पाई और दो सिग्मा, दो मतलब एस पी, सेम इसमें एक हाइड्रोजन और एक, एक पाई एक सिग्मा, तो कितना हो गया एक सिग्मा और एक हाइड्रोजन मतलब एस पी दो हो गया। तो ऐसे भी आप निकाल सकते हैं। So these are the trick of the identification of hybridization in the central atom. So I hope you like my videos. If you like my videos, please press the like button and share with your friend. Next में हम बात करेंगे एल्केन्स के जो प्रिपरेशन मेथड्स हैं उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे with the mechanism of reaction. So I hope you like videos. So in last thank you, keep watching.